तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी Recipe शेयर करने जा रही हूँ ना, जिसे हम लोग अक्सर सिर्फ बाज़ार में जाकर के खाते हैं और घर पे बनाना हमें लगता है कि बहुत मुश्किल है, हमसे नहीं बनेगा। पर मैंने फ्रेंड्स इसको बहुत ही आसान तरीके से घर पे कैसे बना सकते हैं इस पनीर काठी रोल को, और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे डो बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है मैदा, आप इसकी जगह पे चाहे तो गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं या दोनों मिक्स करके ले सकते हैं। नमक इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा, और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ रिफाइंड ऑयल। तो पहले अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है, बहुत ज़्यादा इसको मिक्स नहीं करना है, बस हल्का सा इसको मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ पे हम डो लगाएंगे। जो डो है ना, इसका बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए, तभी जब इसका हम जब रोल बनाएंगे ना, जब चपाती बनाएंगे तो बिल्कुल सॉफ्ट बन के रेडी होंगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको डो को लगा लिया है, हल्का सा ऑयल लगाएंगे क्योंकि थोड़ा सा ना स्टिकी है। तो यहाँ पे इसको इस तरीके से हम रोल करेंगे, पहले बिल्कुल स्मूथ कर लेना है यहाँ पे डो को। तो हाथों पे ऑयल ज़रूर लगा ले ताकि जो ये डो है ना हाथों पे चिपके ना। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो ये डो है ना, ये लग के रेडी हो गया है। इसको रख देंगे कम से कम एक घंटे के लिए रेस्ट पर। तब तक इधर हम एक मसाला रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है हंग कर्ड। यहाँ पे मैंने जो नॉर्मल कर्ड होता है ना घर का, उसको मैंने कपड़े में लपेट करके एक घंटे के लिए रख दिया था ताकि उसका जितना भी एक्सेस वाटर है ना वो निकल जाए। तो यहाँ पे कर्ड में सारे जो मसाले होते हैं, बेसिक मसाले हैं, वो हम ऐड करेंगे। हल्दी powder, Kashmiri red chilli powder, ginger garlic paste, kasuri methi add करेंगे। थोड़ा सा ऐड करेंगे इसमें जीरा पाउडर और धनिया पाउडर, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, सिर्फ थोड़ा सा ऐड करेंगे। नमक ऐड कर देंगे और यहाँ पे मैंने ऐड किया है ऑयल। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो मसाला है ना, ये बन के रेडी हो गया है। यहाँ पे मैंने पनीर को देखिए क्यूब्स में कट कर लिए हैं। तो सारा जो पनीर है ना, इसको हम मसाले में डाल देंगे। इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। यहाँ पे देखिए जो हमारा ये मसाला है ना, ये बन के रेडी हो गया है। इस मसाले से ही फ्रेंड्स वो पनीर काठी रोल है ना, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसको रखेंगे हम साइड में। तब तक मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, उसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा, इसमें ऐड करेंगे हम ये प्याज। प्याज को देखिए मैंने बिल्कुल फाइन चॉप किया हुआ है। प्याज ऐड कर देंगे इसमें। बस प्याज को हमें बहुत ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है, बस हल्का सा जब ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा ना, उतना ही हमें इस यहाँ पे कुक करना है। इसमें ऐड कर देंगे हरी शिमला मिर्च, आप इसकी जगह पर रेड शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं इसमें। और यहाँ पे मैंने ऐड किया हुआ है टमाटर। तो टमाटर का जो बीज होता है ना, वो मैंने निकाल दिया था। टमाटर ऐड कर देंगे। बस यहाँ पे प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर को हल्का सा हम कुक कर लेंगे, क्योंकि इसमें सब्जियाँ जो है ना थोड़ी सी क्रंची रहती हैं तो खाने में ज़्यादा अच्छी लगती हैं। सब्जियाँ जो है कुक हो गई हैं तो उसको मैंने दूसरे प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। वापस वही पैन लेंगे, उसमें ऐड करेंगे ऑयल। और यहाँ पे हमने जो ये पनीर का मसाला बना के रखा है ना, अब इसको हमें कुक करना है। तो क्योंकि हमने इसमें दही ऐड किया है और नमक भी ऐड किया है, तो जब आप इसको डालेंगे ना तो ये हल्का सा पानी रिलीज़ करेगा। तो जब तक ये पानी पूरा ड्राई नहीं हो जाता तब तक इसको हम कुक करेंगे। और बहुत ज़्यादा इसको मिक्स नहीं करना है, नहीं तो जो पनीर है ना वो टूट जाएगा, क्योंकि पनीर काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट रहता है। इसको बहुत ज़्यादा मिक्स ना करें। अब जो सब्जियां हमने फ्राई करके रखी थी ना, उसको भी हम इसी में मिक्स कर देंगे।
तो यहाँ पर देखिए जो पनीर का जो मसाला है ना, इसको भी बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। सात से आठ मिनट में आपका जो ये मसाला है ना, ये बन के रेडी हो जाएगा। बस देखिए, इसकी जो पानी है ना, बिल्कुल सूख चुका है, अच्छे से ड्राई हो गया है। तो हमारा जो ये पनीर का मसाला है, ये बन के रेडी है। इसको अलग प्लेट में निकाल देंगे, उसको पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। ये देखिए फ्रेंड, देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है। और यहाँ पे एक घंटे के बाद जो आटा है वो भी अच्छे तरीके से सेट हो गया है। तो बस इसका हमें ना, पहले इसको हमें प्लेन जैसे रोटी बेलते हैं ना, पहले वैसे ही हमें इसको पहले प्लेन बेल लेना है। थोड़ा सा इसके ऊपर हम ऑयल लगाएँगे अच्छे से, ताकि जब इसमें जो लेयर्स आती है ना, वो लेयर्स अच्छे से निकल के आए। तो ऑयल लगा देना है अच्छे से चारों तरफ इस पर। थोड़ा सा मैदा इसके ऊपर हम इस तरीके से स्प्रिंकल करेंगे। और यहाँ पे ये देखिए, जैसे हम लोग लच्छा पराठा बनाते हैं ना, वैसे ही हमें यहाँ पे इस तरीके से पराठा बनाना है इसके Paneer Roll के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ ना, वैसे ही आपको बनाते जाना है। और आप नीचे ना आटा ज़रूर छिड़क ले, मैंने आटा नहीं छिड़का, देखिए ये चिपक जा रहा है। तो आप हल्का सा ना आटा ज़रूर छिड़के इसके नीचे, ताकि जो चपाती है ना वो चिपकने ना पाए और अच्छे से आप इसको रोल कर पाए। यार देखिए इस तरीके से आप इसको रोल कर लेंगे, रोल करके इसको हमें बेल लेना है। ये देखिए इसमें ना इस तरीके से ना काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें लेयर्स आएंगी। तो बस यहाँ पे फिर से इसको हम मैदे से कोट करेंगे और यहाँ पर हम इसको बिल्कुल पतला बेल लेंगे रोटी के जैसा। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करेंगे, हल्का सा ये ठीक रहेगा रोटी से। और जितना लंबा चाहे आप इसको उतना बड़ा आप इसे बेल सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा जो एक चपाती है ना, ये बन के रेडी हो गया है। इसी तरीके से हम जो बाकी के हैं उसको भी बेल लेंगे। चलिए इसको हम सेक लेते हैं। तो यहाँ पे दोनों साइड पहले इसको हमें बिना ऑयल के सेकना है, फिर उसके बाद ऑयल लगा करके अच्छे से इसको हम सेक लेंगे। मीडियम फ्लेम पर इसको सेकेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं सेकेंगे। बहुत ज़्यादा इसको क्रिस्पी नहीं करना है। ये चपाती जो है ना थोड़ी सी सॉफ्ट रहती है तो ही अच्छा रहता है, फोल्ड करने में ना आपको ईजी रहेगा। तो आप इसको बहुत ज़्यादा क्रिस्पी ना करें। दोनों साइड से हल्का हल्का प्रेस करते हुए हमें इस पराठे को सेक लेना है। तो देखिए जो पराठा है ना हमारा सिक गया है। तो चलिए अब इसको हम रोल बनाएंगे। यहाँ पे मैंने मेयोनीज़ और जो रेड चिली सॉस होता है ना, दोनों को मिक्स कर लिया है। तो इसको पहले इस तरीके से हम ना पूरी चपाती पर स्प्रेड कर देंगे अच्छे से। फिर हमने जो स्टफिंग बना के रखी है पनीर की और सब्जियों की, उसको हम इसके ऊपर देखिए इस तरीके से रखेंगे इसके सेंटर में।
फिर यहाँ पे इसके ऊपर मैं यहाँ पे थोड़े से प्याज के जो लच्छे होते हैं ना, वो डाल रही हूँ। फिर यहाँ पे फिर से वापस जो मोइनीज़ होता है, वो हम इसके ऊपर डालेंगे। रेड चिली सॉस, आप चाहे तो रेड चिली सॉस डाल सकते हैं या फिर ग्रीन चिली सॉस डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ टोमेटो केचप और इसके बाद यहाँ पर जो ग्रीन चटनी होती है ना, ग्रीन चिली सॉस, वो मैंने ऐड किया है। और बस देखिए इसको यहाँ पे इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे और हमारा यहाँ पे जो Paneer Roll है ना, बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स ये बन के रेडी हो गया है। खाने में ये बहुत ही ज़बरदस्त होता है और बच्चों और बड़ों सबको बहुत पसंद आता है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा स्पाइसी आप कम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को Recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए।